नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में, और केवल उन्हीं का स्वागत है जो Satya Sanatan ग्रुप से हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं। जो भाई साहब बिना सब्सक्राइब किए, बिना बेल आइकन दबाए हुए अब केवल और केवल अपनी भावनाएं आहत करवाने के लिए आते हैं, उनका यहाँ पर कोई स्वागत नहीं है। वीडियो को छोड़ करके चले जाएं। डिस्क्लेमर पहले ही दे रहा हूँ, भावनाएं आहत हो सकती हैं इसलिए निकल जाएं, बाद में शिकायत मत करना। तो भाई शुरुआत करते हैं फ्रांस से। फ्रांस ने वहाँ के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन, आजकल तो मेरे हीरो बने पड़े हैं इस टाइम पे, बहुत मतलब दिल गदगद है। हाँ, तो उन्होंने एक कानून पारित किया है, एक अध्यादेश वो लेकर के आए हैं, और उसमें उन्होंने कहा है कि मस्जिद जो है सिर्फ और सिर्फ वहाँ जो उनके रिचुअल्स हैं सिर्फ वो होंगे, वहाँ पे कोई भी आतंकवादी, अलगाववादी या जिसके ऊपर कोई भी इल्ज़ाम लगा हुआ है, अपराधी, जेल जा चुका है, ऐसा व्यक्ति वहाँ पर कभी भी एंट्री नहीं करेगा। एक से ज़्यादा शादी कोई भी नहीं कर सकेगा। और जो स्विमिंग पूल्स हैं वो स्त्री पुरुष दोनों के एक साथ वहाँ पर जाएंगे, स्विमिंग करेंगे, सेपरेट नहीं होंगे। बच्चों के लिए भी उन्होंने पहले ही बोल दिया कि मस्जिद के अंदर कोई भी आकर के किसी भी प्रकार की पढ़ाई नहीं करेगा। तीन साल का यदि बच्चा हो गया तो स्कूल, स्कूल जाना जरूरी होगा। उसके बाद यदि उसको घर पे रखा जाता है तो माता-पिता को तुरंत तलब किया जाएगा। सबसे बड़ी चीज़, घर पर कोई भी स्कूलिंग नहीं होगी, पढ़ाई लिखाई जो होगी वो स्कूल में होगी। मस्जिदों के अंदर कोई भी शिक्षण कार्य नहीं चलेगा। अब देखो, इनडायरेक्ट तो बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, कहीं इस्लाम का मुसलमानों का नाम नहीं लिया गया क्योंकि सेकुलर कंट्री है, लेकिन सारे के सारे जो नियम हैं इस बात को ध्यान में रख करके बनाए गए हैं। इसके साथ ही साथ जो आपराधिक घटनाएं होंगी उनके लिए कड़े कानून, कड़ी सजाएं हों, इस तरीके के भी कानून वहां पर बन रहे हैं। मैंने आपको दो वीडियो पहले ये बात बताई थी कि Narender modi जी से बात करी है, तभी आप लोगों को समझ जाना चाहिए था कि कुछ तो कांड होने वाला है। आज वो कांड हो गया है। अब बड़ी बात, कल वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि शिलान्यास हुआ है भाई, कहाँ का? नए संसद भवन का शिलान्यास हुआ है। आज मैं आपको कुछ तोड़फोड़ वाली बात बताता हूं। उत्तर प्रदेश के अंदर रामपुर के अंदर डेढ़ सौ साल पुरानी एक मजार थी। डीएम ने पूरी फोर्स लगा के जेसीबी मशीन फिरवा दी है। वीडियो में आपको पहचान नहीं आएगा कि वहां पर कुछ था भी। पेड़ को जो नीचे से हरा रंगते हैं वहां दरगाहों पर, मज़ारों पर, वो बस पहचान आएगा। एक आधी दीवार खड़ी है वो बस पहचान आएगा, पहली चीज़ तो। दूसरी चीज़ कि Ujjain mahakal mandir के पास में अवैध जमीन पर कब्जा करके एक मस्जिद बनाई गई थी जिसका नाम था क्या, तकिया, तकिया मस्जिद। वहां तकरीबन सात सौ पुलिसकर्मी उस पूरे के पूरे एरिया को घेर करके खड़े हुए, जेसीबी बजा दी गई। मतलब बॉर्डर क्या मिले हुए हैं Yogi जी के जिन जिन के साथ में, उन लोगों के अंदर तो करंट ही नहीं आ रहा आजकल। इन कड़े फैसलों की कड़ी में अगर अब जनसंख्या नियंत्रण कानून, मस्जिदों का दुरुपयोग होने पर कड़ी सजा और इस प्रकार से कोई भी रोड घेर करके हाईजैक करके उसको जो बैठता है, इस पर कम से कम बड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
और ये जो कार्रवाई होनी चाहिए इन सब चीज़ों को नोटिस करने के बाद होनी चाहिए कि किस प्रकार से सेपरेटिस्ट आतंकवादी हिंदुओं के खिलाफ हिंदुओं के खिलाफ दंगा भड़काने, हिंसा भड़काने वाले लोगों को रिहा करने की मांग वहां से हो रही हो। तो अगली बात पर मैं चलता हूं। लंदन के अंदर सिख खड़े होकर के अल्लाह अकबर के नारे लगा रहे हैं। ये सारे के सारे वीडियो मैं पिन कमेंट में दे दूंगा। आप टेलीग्राम का जो हमारा ग्रुप है वहां पर जाकर के इन सारे वीडियोस देख सकते हैं। यहां पर मैं इनको म्यूट करके रखूंगा। वहां जाकर के अल्लाह अकबर के नारे लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि पंजाब बनेगा खालिस्तान। हम बात ये कर रहे हैं कि हम भी चाहते हैं कि पंजाब का खालिस्तान बने, लेकिन 56% हिस्सा पंजाब का पाकिस्तान के पास चला गया था। वहीं पर तलवंडी है, वहीं पर लाहौर है और वहीं पर वो सारे के सारे पवित्र स्थान हैं जो कि सिख संप्रदाय से जुड़े हुए हैं। हम भी चाहते हैं कि खालिस्तान एक अलग देश बने, लेकिन उसके लिए पाकिस्तान पहल करे, क्योंकि उसके पास में वो एकदम जो स्टार्टिंग थी सिखिज्म की, वो वाला एरिया है। अब आप वहां से उसको निकालिए, इधर से भी मिल जाएगा। अगर इस तरीके की बात होती तो शायद इस पर गौर किया जा सकता था, लेकिन आज जरा सोचिए कि उन लोगों की जय जयकार बोल रहे हैं आज सिख, जिन लोगों ने इनके गुरुओं को पूरी तरीके से, जिनका आखिरी बालक तक समाप्त कर दिया, उन लोगों की जय जयकार बोली जा रही है। आप जरा सोचना, इस बात को सोचना कि खालिस्तान की जो नींव है वो किन महापुरुषों की समाधियों के ऊपर रखी जा रही है। सोचना, जो लोग खालिस्तान के पक्ष में हैं वो इस बात पर भी सोचना कि पाकिस्तान के हिस्से में वो सब पवित्र स्थान है, तो क्या पाकिस्तान उसको देगा? और वहां पर जो अभी तक हजारों लाखों सिखों का मतांतरण कराया गया, उनके गुरुद्वारों को ध्वस्त किया गया, उनकी बहन बेटियों को उठाया गया। परसों तक बात चल रही थी कि हिंदू की बहन बेटियों को उठाया गया था, लेकिन आज जिनकी बहन बेटियों को उठाया जा रहा है, ना केवल पाकिस्तान में, अफगानिस्तान तक, जहां पर 1990 में 1 लाख सिख थे, आज वहां पर केवल 3000 बचे हैं। यानी कि उन सब लोगों को मारा गया। ये केवल 97,000 लोगों को नहीं मारा गया है, उसके बाद में जितनी भी पीढ़ियां हैं उन सबको समाप्त किया गया। यानी कि लाखों सिखों को मारा जा चुका है, कन्वर्ट किया जा चुका है, लेकिन उनके हिस्से पर कोई दावेदारी नहीं। हिस्सा केवल हिंदुस्तान का ही चाहिए। क्या कारण है इसका? इस वजह से यहां पर हम लोगों को समझना पड़ेगा कि यह पूरा का पूरा पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा है। किसानों के आंदोलन को इस समय पर इस तरीके के षड्यंत्रकारियों ने पूरी तरीके से हाईजैक कर लिया है और अब इसमें किसान आंदोलन नाम की कोई चीज बची नहीं रह गई है। ये जो पूरा का पूरा आंदोलन है, इसको हम कह सकते हैं कि तहरीर चौक, जो मिस्र के काहिरा की जो वहाँ की राजधानी है, उसका जो एक मॉडल था उसको फॉलो करते हुए किया जा रहा है। और आज के जो वीडियो है इसका जो मेन मुद्दा है वो है तहरीर चौक की क्रांति।
कोई 25 जनवरी 2011 के आसपास की बात है जब हुस्नी मुबारक को वहां से हटाया जाना था, जो कि राष्ट्रपति था वहां का। तो उसको हटाने के लिए सब लोग आज़ादी चौक, तहरीर चौक पर आकर के इकट्ठा हुए और वहां पर उन्होंने घेराव करना शुरू कर दिया। घेराव करने के बाद में धीरे धीरे वहां पर संख्या बढ़ती चली गई और उन्होंने वहां के रोड थे, जो सड़कें थी और जो ऑफिसेज थे, सचिवालय थे, वहां तक फैलते चले गए। एक रिकॉर्ड के मुताबिक वहां पर तकरीबन 10 लाख लोग इकट्ठा हुए थे। कुछ लोग कहते हैं कि अतिशयोक्ति में कही गई बातें हैं, लेकिन 3 लाख लोग तो वहां पर थे। अब आप जरा सोचिएगा कि हुस्नी मुबारक ने दबाव में आकर के फरवरी में अपना इस्तीफा लिख दिया था और इस्तीफा लिखने के बाद में उन लोगों ने इस बात की खुशी मनाई, जश्न मनाया। लेकिन 2013 में एक बार फिर से जो सेना थी उसके खिलाफ 2013 में जून में फिर से वहां पर एक क्रांति करी गई और उस समय पर भी इसी प्रकार का तख्ता पलट करने के पूरे पूरे प्रयास किए गए, जिसमें कई हद तक उनको सफलता भी मिल गई थी। ये जो दो एग्जाम्पल हैं ये इन लोगों को थोड़ी सी फीडिंग कराते हैं, यानी कि इनको लोगों लोगों को लगता है कि वो जो एक तरीका था, जो जेपी नारायण का था, जो अन्ना हजारे का था, जो स्वामी रामदेव का था, इन लोगों का क्या था, ये लोग रामलीला मैदान जा करके वहां से अपने आंदोलन को चलाते थे, मतलब एक स्थान पर बैठ गए। इसमें क्या होता था कि वो लोग अनशन करते थे, वो लोग भूख हड़ताल करते थे, वो लोग पुराना मॉडल जो था मोहनदास करमचंद गांधी का, कुछ कुछ वो फॉलो करने की कोशिश करते थे। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर पूरे लंगर चलते हैं, छः महीने की सामग्री लाने की धौंस दी जाती है, जिम लगाई जाती है और जो भी कुछ सुट्टा वुट्टा है वो सब कुछ वहाँ पर हुक्का वुक्का सब कुछ रखा जाता है, बाकायदा सब कुछ सजा धजा के, और कहा जाता है कि हम रोड्स ब्लॉक करेंगे। अभी 14 दिसंबर की फिर से धमकी दी गई है कि हम सारे हाईवे वगैरह जाम करेंगे, सब कुछ हाईजैक कर लेंगे, उसके बाद हम रेलवे ट्रैक को भी हाईजैक करेंगे। और शर्तें क्या हैं, मांग क्या है इनकी, ये सरकार के साथ में जाते भी हैं तो वहाँ क्या करते हैं, एक सर्कुलर डिबेट करते हैं, जहाँ से शुरू होते हैं और जिसका जवाब इसकी सरकार दे चुकी होती है वहीं पर आकर के वापस खड़े हो जाते हैं। इस वजह से ये तहरीर चौक जो मॉडल यहाँ पर अपनाया गया है, मुझे लगता है कि भारत में बिल्कुल भी सफल नहीं हो सकता है। और वो सफल इसलिए भी नहीं होगा, एक तो सरकार ही इतनी ढीठ है, ये लोग जो है अपनी डिमांड लेकर के बैठे हैं खालिस्तान की, वो दूसरा बंदा है भूमि पूजन कर रहा है, वो बंदा तिलक लगा के आ रहा है, वो बंदा इन लोगों के लाख मना करने पर, लाख आपत्ति जताने पर, लाख सूजन दिखा देने पर भी वो बंदा बैठा वहां पर भूमि पूजन कर रहा है। दूसरा तो बंदा इतना मस्त है कि वो तो अपना मजार ही उसने हटवा दिया। उसने बंदे ने क्या करा, समाजवादी पार्टी का एक विधायक था, उसके घर के सामने जा खड़ा हो गया और ढोल बजवाए खूब, और ढोल नगाड़ों के साथ में उसकी सारी संपत्ति कुर्क कर ली और ले गया। अब बताओ, भाई Narender modi जी बिल्कुल हटने चाहिए, हम इन खालिस्तानियों के साथ में, इन सेपरेटिस्ट के साथ में हैं। Narender modi जी पूरी तरीके से तानाशाह हैं, वो किसी की बात नहीं सुनते हैं, इग्नोर करते हैं। मोदी जी को कल छोड़िए, आज हटा दीजिए। हम चाहते हैं कि योगी जी को लाइए। योगी जी बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, ढोल नगाड़े बजवा के तब संपत्ति कुर्क करवाते हैं, बोर्ड बैनर होर्डिंग लगवा देते हैं चौक चौराहों पर, और बिना बताए अवैध मजार डेढ़ सौ साल से वहां पर थी, बुलडोजर फिरवा देते हैं, लेकिन कोई चूं तक नहीं करता है। तो हमारी ऐसी डिमांड है, हम लोग भी नहीं चाहते कि Narender modi जी को अब प्रधानमंत्री बने रहना चाहिए। हमारी डिमांड है कि योगी जी को बनाना जाना चाहिए। आप सब लोग भी शायद चाहते होंगे, यदि चाहते हैं तो हाँ लिखिए नीचे, हाँ हम योगी जी को चाहते हैं कि नेक्स्ट प्रधानमंत्री वो ही बने, तभी जाकर के मोदी जी की तानाशाही खत्म हो सकती है, और तभी जाकर के इन लोगों की शिकायतें खत्म हो सकती हैं, तभी जाकर के इनको अलग अलग देश मिल सकते हैं तशरीफ पर इनकी। अभिजीत बनर्जी नाम का एक अर्थशास्त्री है, और मैंने सुना है कि नोबेल पुरस्कार विजेता भी रहा है, और उस नोबेल पुरस्कार विजेता ने सलाह दी थी अभी 2019 के इलेक्शन में कांग्रेस को, और कहा था कि आप ना एक काम करो कि ये छः हज़ार रुपये सालाना देते हैं, आप लोग छः हज़ार रुपये प्रति महीना की घोषणा कर दो, और किसानों के लिए नहीं, मजदूर किसान जो कोई भी गरीबी की रेखा से नीचे हैं उन लोगों के लिए कर दीजिए। इस बंदे की, अभिजीत बनर्जी की इस घोषणा पर कांग्रेस ने अमल कर लिया, और अमल करने के बाद में क्या हुआ कि इन लोगों ने उसको अपने क्या होता है वो घोषणा पत्र में भी वो ले आए। घोषणा पत्र में लाने के बावजूद भी इनकी सीट जस की तस रही, मतलब जरा भी डगमगाई नहीं, बल्कि एक बार को लगा यार बहत्तर हजार के लालच में हो सकता है कुछ लोग कर दें इस कांड को, लेकिन आप जरा सोचो दिल्ली यार जो फ्री के पानी पे लोग वोट कर देते हैं, हाफ बिजली बिल हो जाए उस पर वोट कर देते हैं, उन लोगों ने भी बहत्तर हजार के लिए वोट नहीं किया, और वहाँ पे इनकी जमानतें जब्त हुई हैं, और वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सारी वोट सीट आई हैं। वो अभिजीत बनर्जी पता है क्या कहता है, उस बंदे का लॉजिक मतलब नेक्स्ट लेवल का है। वो कह रहा है, सॉरी सम्मानित हैं भाई, वो कह रहे हैं, वो आदरणीय जी कह रहे हैं कि बिल में कोई गड़बड़ नहीं है, बिल में कोई दिक्कत नहीं है, मोदी गलत है, लाने वाला गलत है, इसलिए हम इससे नहीं लेंगे। वही सिस्टम हो गया ना, मतलब जैसे ये लोग कहते हैं कि भाई पानी में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेके अछूत व्यक्ति आया है, लेके नीच व्यक्ति आया है, लेके मौत का सौदागर आया है, लेके बिच्छू आया है, लेके एक चाय वाला आया है, इस वजह से हम इसको एक्सेप्ट नहीं करते। भाई हम कहाँ मतलब चार चार पीढ़ियाँ हमारी शासन कर चुकी, मतलब हम देखो ना ए ओ ह्यूम के इतने बड़े चाटुकार, मतलब हम एडविना की औलादें, भाई हम कैसे इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। हम लोग वो जिनका बचपन में मतलब यॉट पर जा कर के तो बड़े बड़े नेवी के जो यान होते थे उन पर तो इनके जन्मदिन मनते थे, पर्सनल चॉपर्स चलते थे इनके, सेना वाले चॉपर्स। एक बंदा, क्या नाम था उसका, नेहरू, नेहरू तो सिगार भूल गया तो बंदे ने जहाज वापस मुड़वा लिया था कि पहले मेरे को अपना सिगार चाहिए, भाड़ में गई जनता जिसको मेरे को स्पीच करना है। हम वो लोग, और हम लोग इसका कानून क्यों मान लें? बस इतनी सी बात है। अभिजीत बनर्जी ने यह बात सिद्ध कर दी, कह दिया आज। तो ये मतलब सारी चीज़ों को अगर आप मिला करके देखें तो आप लोगों की जिम्मेदारी बढ़ती जा रही है। आपको तहरीर चौक का जो कांड हुआ, जो वहाँ की तथाकथित क्रांतियाँ हुई हैं, उनकी भी धमकी दी जा रही है, सेपरेट करने की बात की जा रही है, उन लोगों के साथ मिलकर के सेपरेट करने की बात की जा रही है जिन लोगों ने इनके सिख गुरुओं को मारा था, उन लोगों की आज़ादी की बात हो रही है, उन लोगों से हिस्सा ना लेकर के आप लोगों से लिया जा रहा है। और ऐसे ऐसे कुतर्क दिए जा रहे हैं कि भैया मोदी जी को हटा दो। धन्यवाद इस वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत अंत तक बने रहने के लिए। इस चैनल को सर्वाधिक फैलाएं ताकि ये विचार जो हैं अगर आपको अच्छे लगते हैं तो अच्छे विचार सब तक फैलने चाहिए, सब तक फैलें। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। पिन कमेंट में सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय, जय हिंद, वंदे मातरम।